नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लाया हूं पच्चीस Ornamental plant. हाँ दोस्तों, Ornamental plant का मैं बहुत शौकीन हूं और पहले मेरे पास पचास से ऊपर थे Ornamental plants, लेकिन अभी थोड़ा कम कर दिया हूं। फिर भी जितना है दिखा रहा हूं। ये देखिए, पहला है मेरे पास सिल्वर Money plant, इसे सिल्वर पोथोस भी बोलते हैं और बहुत बढ़िया छोटा छोटा लीफ रहता है और सिल्वर डॉट रहता है इसमें। और ये देखिए Money plant का और एक वैरायटी, ये भी बहुत बढ़िया फोलिएज में रहता है, बट इसमें पत्ता थोड़ा हेल्दी नहीं है। नर्सरी से मैं इसे लाया था तो ऐसे कंडीशन में ही ये था। मॉस्टिक हमारे यहाँ मिल नहीं रहा है तो मैं खुद बनाया हूँ। देखिए ये मच्छरदानी था और उससे मैं यूज किया हूँ। और स्पेगनम मॉस पहले से मेरे पास था और इसका रूट यहाँ पकड़ लेता है स्पेगनम मॉस में और बहुत बढ़िया ग्रोथ आता है। ये देखिए थर्ड वैरायटी, इसका येलो और ग्रीन लीफ रहता है और ये मेरा फेवरेट में से एक है। Money plant का कलेक्शन करना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि पहले एक दो Money plant मिलता था वैरायटी का, लेकिन अभी देखिए बहुत सारा वैरायटी में मिल गया है। तो इसे ग्रो करने के लिए मॉस्टिक चाहिए और Indirect light में ही ये सब चलते हैं। और ये देखिए, ये आपका मॉन्स्टेरा का प्लांट है, इसे स्विस चीज़ भी बोलते हैं। और सेंटर में देखिए इसका लीफ का होल रहता है तो यूनिक पत्ता रहता है इसका। ये सभी plant hot and humid climate पसंद करते हैं, लेकिन Indirect light, डायरेक्ट लाइट में इसे रखेंगे तो इसका पत्ता बर्न हो जाएगा और जल जाएगा। और यहाँ से देखिए दोस्तों, रूट सब आ जाएगा, आ गए हैं। और ये मॉइस्ट रहेगा तो अंदर घुस जाएगा ये रूट सब। और एक बार अगर मॉस को रूट पकड़ लिया तो ग्रोथ बहुत बढ़िया आ जाता है। नेक्स्ट प्लांट की ओर चलते हैं। ये देखिए, ये है मेरा ड्रासेनिया कॉर्डिलाइन, बरगंडी कलर में रहता है और फोलिएज देखिए इसका चमकदार फोलिएज रहता है। बीच में थोड़ा सनलाइट गिर गया था इस पर तो डिसकलर हो गया है, नहीं तो डीप पर्पल शेड में ये रहता है। और दोस्तों प्लास्टिक पत्ता जैसा ही दिखेगा आपको, बहुत बढ़िया फोलिएज में ये रहता है। और पूरा इसे अगर आप इनडायरेक्ट रख देंगे तो इसका कलर नहीं आता है, ग्रीन हो जाता है। और ज़्यादा सन में रखेंगे भी तो फेड हो जाता है, तो Indirect light मिलना चाहिए इसको। ये देखिए, ये है कोलियस। कोलियस का चार पांच वैरायटी है मेरे पास, पहले आठ से ऊपर था वैरायटी। और ये मुझे सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इसका फोलियस देखिए ब्लैक और पिंक में। और बारिश का सीज़न कोलियस के लिए बहुत अच्छा रहता है क्योंकि ऊपर क्लाउड रहता है और सनलाइट फिल्टर होके आता है इसके लीफ के ऊपर। और डायरेक्ट सनलाइट में चलता तो है मॉर्निंग का, लेकिन दोपहर का हर सनलाइट इसे मत दीजिए। और समर में थोड़ा प्रॉब्लम करता है ये, लेकिन अभी इसका डेंजर टाइम चला गया है, अभी ये ग्रोथ टाइम में है।
और ये देखिए, ये जूनिपर्स का गोल्डन है। गोल्डन जूनिपर्स बहुत बढ़िया रहता है और डीप गोल्डन आएगा ये और कुछ दिनों में। और देखिए ये नीचे इसका <laughs> वीड्स आ गया है और वो भी खूबसूरत दिख रहा है, इसीलिए मैं हटा नहीं रहा हूँ उसे। ये बहुत पुराना है मेरा प्लांट और इसे मैं ट्रिम कर दिया हूँ तो छोटा प्लांट हो गया है, नहीं तो बहुत बड़ा हो जाता ये अभी। और ऐसे छोटा ही मैं रखना चाहता हूँ इसे। Ornamental plant रखना चाहिए क्योंकि जब फ्लावर नहीं खिलते हैं तो ये प्लांट आपके गार्डन में कलर ऐड करते हैं। ये देखिए, ये सेफलेरा का ड्वार्फ वैरायटी है वेरीगेटेड में, और इसके ऊपर मेरा एक स्पेशल वीडियो भी है, वो आप देख लीजिएगा इसके केयर के ऊपर। और ये ड्वार्फ वैरायटी छोटे हाइट में ही रहता है और इसका पत्ते का क्या कहना, एक एक पत्ता एक एक फूल जैसा ही दिखता है। और इसके पास मैं रखा हूँ कुछ Aralia के वैरायटी। Aralia भी मेरा बहुत बढ़िया ग्रोथ में है और इसमें मैं फर्टिलाइज़र भी ऐड किया था और वो वीडियो भी मैं शेयर किया था। ये देखिए, ये छोटे छोटे लीफ में और ये बड़ा लीफ वाला है, ये वाइट वाला है। देखिए बहुत सारा Aralia का वैरायटी है। Aralia एक एवरग्रीन foliage प्लांट रहता है और मेनली ये सेरामिक या फिर प्लास्टिक पॉट में अच्छा दिखता है। और इसे दोस्तों आप बोनसाई जैसा भी रख सकते हैं। और कुछ कुछ पत्ता येलो हो रहा है वो मैं हटा रहा हूँ क्योंकि इसको थोड़ा देखभाल करना पड़ता है दोस्तों। और इसका पोजीशन भी आप बार बार चेंज मत कीजिए, एक जगह पे ही ये पसंद करता है। और इसका सॉइल को भी कुड़ाई गुड़ाई ज़्यादा मत कीजिए, नहीं तो पत्ता गिरा देता है ये। सभी प्लांट का केयर अलग अलग होता है दोस्तों, इसीलिए मैं गार्डन ओवरव्यू या फिर प्लांट कलेक्शन में ये सब आपको बता देता हूँ, ताकि आप अगर वो वीडियो मेरे ना देखे हों तो भी इसमें से आपको कुछ नॉलेज आ जाएगा। और ये देखिए Aralia का डिनर प्लेट, इसको मैं ट्रिम कर दिया था, बहुत हाइट में आ गया था ये। और वहाँ से मैं नया प्लांट भी बना दिया हूँ, वो प्लांट भी मेरा चल गया है। और इसका फोलियस देखिए दोस्तों, वाइट और ग्रीन में रहता है। Aralia बहुत सारा वैरायटी में आता है, लेकिन उतना कलेक्ट करना और उनको मेंटेन करना बहुत मुश्किल है, इसीलिए मुझे जो जो अच्छा लगता है मैं रखा हूँ। Aralia का ब्लैक भी आता है और ये सब एक बार सर्वाइव कर जाते हैं तो चलते हैं दोस्तों और मरते नहीं हैं। और इसका केयर अगर आपको एक बार आ गया तो सालों साल चलते हैं आपके घर में। नेक्स्ट है हमारा देखिए Ficus का स्टारलाइट, और इसका पत्ता भी प्लास्टिक पत्ता जैसा ही दिखता है और लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है। और Ficus का जितना भी ग्रुप है देखिएगा आप, सब इजी टू मेंटेन प्लांट है और बोनसाई के लिए भी लोग लगाते हैं इनको। और ये वेरीगेटेड है इसलिए बहुत अच्छा दिखता है, इसका प्लेन पत्ता भी आता है।
लेकिन वेरीगेटेड प्लास्टिक जैसा ही लगता है दोस्तों मुझे, इसीलिए सब वेरीगेटेड पत्ते वाला प्लांट ही अच्छा लगते हैं। और ये प्लांट मेरा काफ़ी पुराना हो गया है और देखिए बहुत मोटा मोटा ब्रांच आ गया है। और ये देखिए ये Songs of India, ये ड्रासेनिया फैमिली से होता है और इसका पत्ता देखिए एज सब येलो रहता है और सेंटर ग्रीन। ये भी इनडायरेक्ट चलने वाला प्लांट होता है, ज़्यादा सनलाइट अगर गिरेगा तो पत्ता येलो होता है। और इससे हर केमिकल का फर्टिलाइज़र मत दीजिएगा, फर्टिलाइज़र ज़्यादा देने पर भी इसमें स्पॉट आ जाते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये और एक जिंजर फैमिली से है, इसे अल्पिनिया जेरुमपेट बोलते हैं। और इसका फोलिएज भी देखिए और इसका पत्ता सेंट भी आता है, प्लास्टिक पत्ता जैसा ही आपको दिखेगा। और नया सूट जब आता है इसमें तो पत्ते का क्या कहना। और पैटर्न देखिए इसका बहुत ही यूनिक लुक में रहता है और प्लास्टिक जैसा ही पूरा दिखता है। और इसके नीचे ट्यूबर रहता है तो मरता नहीं है ये प्लांट आसानी से, बहुत इजी टू मेंटेन प्लांट है, मगर मिलता नहीं है ये। और ये देखिए ये Philodendron का और एक वैरायटी है, इसका हार्ट शेप में रहता है पत्ता सब। और ये भी दोस्तों Indirect light में चलता है। ज़्यादातर Ornamental plants सब Indirect light में ही चलते हैं, क्योंकि ये ग्रीन नेट के नीचे या फिर बड़े पेड़ के नीचे आप रखिए तो बहुत बढ़िया करेंगे। और ये Caladium, Caladium का देखिए रेड है, पूरा रेड आया नहीं है इसमें। ये बहुत कॉस्टली रहता है, इसका ढाई सौ तीन सौ रुपया आ जाता है बल्ब। और इसके पास देखिए Caladium का वाइट और ग्रीन, हम्बोल्ट टीडी बोलते हैं इसको। ये छोटा छोटा ट्यूबर रहता है इसका और वहाँ से ये ग्रो कर जाता है, बहुत छोटे छोटे पत्ते, मिनी Caladium बोल सकते हैं आप इसको। और ये देखिए पिंक का और एक Caladium है, ग्रीन और पिंक में। तो ये रेनी सीजन जब आता है आपके जिस गमले में भी Caladium होता है वो स्प्राउट हो जाता है और पत्ता निकलने लगता है। और ये ज़्यादा अगर सनलाइट देंगे आपको तो पत्ता इसका येलो हो जाता है और सूख जाता है। छोटे छोटे पॉट में भी हो जाता है ये, बस इसको मॉइस्ट रखिए। देखिए पूरा सनलाइट में आप रखेंगे तो पत्ता ऐसे सूख जाता है इसका, ड्राई हो जाता है। तो ये सब Indirect light चलने वाले प्लांट हैं। और एक देखिए ये है Syngonium, Syngonium का लार्ज वैरायटी है। Syngonium का पत्ता भी बहुत बढ़िया दिखता है, इसको एरोहेड भी बोलते हैं क्योंकि तीर के जैसा ही इसका पत्ता होता है। ये प्लांट सब एयर प्यूरीफायर जैसा भी काम करते हैं, तो आपके लिविंग रूम या फिर ड्राइंग रूम में भी आप इसे रख सकते हैं। और ये देखिए ये है एल्युमिनियम प्लांट, इसका फोलियस देखिए एल्युमिनियम जैसा ही दिखता है, इसीलिए इसका नाम एल्युमिनियम प्लांट है।
और मिलता नहीं है आसानी से हर नर्सरी में, अगर मिलता है तो ये रखिए, बहुत इजी टू केयर है। और पानी बस इसे देते रहिए, किसी भी सॉइल टाइप में हो जाता है। और ये देखिए, ये है रोही, ये बाई कलर में है, तीन कलर आता है देखिए इसमें। एक आता है आपका पिंक और ग्रीन, और नीचे साइड फिर पिंक आता है। तो बहुत बढ़िया दिखता है दोस्तों। हैंगिंग बास्केट में भी आप लगा सकते हैं और छोटे छोटे पॉट में भी आप लगा सकते हैं, बट इसे पानी बहुत कम दीजिएगा। और ये देखिए, ये स्पाइडर का वैरायटी है। स्पाइडर बहुत अच्छा एयर प्यूरीफायर प्लांट होता है और इजी टू मेंटेन है। इसका नीचे भी दोस्तों ट्यूबर बनता है, तो इसे भी आप पानी देख के दीजिएगा। और बहुत इजी टू केयर है, बस थोड़ा एक घंटे का सनलाइट इसको मिल जाए तो काफ़ी है। और छोटे छोटे पॉट में भी ये हो जाता है। तो दोस्तों ये सब प्लांट आप नर्सरी से लाइए और Ornamental plants आपके घर में रहना चाहिए। और ये देखिए, ये साइड सूट दिया है सब, वहाँ से आप नया नया प्लांट भी बना सकते हो। Ornamental plants और भी है मेरे पास, तो फटाफट से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये Croton है। Croton का आपका तीन चार वैरायटी है मेरे पास। और ये देखिए, ये है जामिया पुमिला, इसे कोंटाई पाम भी बोलते हैं। और ये देखिए, ये युका का प्लांट है। युका भी बहुत कम पानी रिक्वायर करता है। ये Syngonium माइट्रीफोलियम है, इसका पत्ता बहुत बढ़िया दिखता है। और ये देखिए कार्डबोर्ड पाम, बस शॉर्टकट में भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये देखिए, ये एरेंथेमम है, इसका पिंक और ग्रीन फोलिएज रहता है, बहुत बढ़िया दिखता है। और ये देखिए, ये Aglaonema का वैलेंटाइन, वैलेंटाइन बहुत बढ़िया फोलिएज में रहता है, इसका पिंक और रेड भी आता है। और दोस्तों प्लास्टिक के पॉट में ही लगाइए, बहुत बढ़िया दिखता है। लेकिन ये कॉस्टली प्लांट होता है, ढाई सौ तीन सौ रुपया इसका कॉस्ट आ जाता है। और ये देखिए, इसको मैं इंडोर ही रखता हूँ। अभी इवनिंग हो गया है और देखिए लाइट भी कम हो गया है। और लीफ कैसे इसका शाइनी लीव्स है, हर टाइम चमकता रहता है इसका पत्ता। और इसका देखिए ग्रीन वैरायटी, ये आपका येलो और ग्रीन मिक्स रहता है। ये भी डायफेनबाकिया जैसा ही दिखता है, लेकिन Aglaonema है। और दोस्तों और कुछ दिखाता हूँ मैं यहाँ से आपको। ये देखिए, ये है Zz plant. Zz का लीफ भी देखिए फ्लैश लाइट में कैसा चमक रहा है। ये सब बहुत शाइनी लीव्स रहते हैं दोस्तों। बस इसमें आप वाटर स्प्रे करते रहिए, क्योंकि ये धूल को अपने ओर खींच लेते हैं और आपके रूम का एयर को प्यूरिफाई करते हैं, डस्ट सब अपने अंदर ले लेते हैं। तो ये एक था कुछ प्लांट। और दोस्तों और कुछ भी मैं दिखाना चाहता था, लेकिन वीडियो का लेंथ ज़्यादा हो रहा है, तो बस आज इतना ही देखते हैं। फिर और एक नए वीडियो में और कुछ प्लांट लाऊंगा।